हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक और क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं और आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं DAY'S OPEN TRADING STRATEGY, यानी 9:15 पे हमारा मार्केट ओपन होता है और मार्केट ओपन होते ही आपको कौन सा intraday trading strategy use करना है जिसके बेसिस पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं, वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं, जिसके बेसिस पे आपके लिए प्रॉफिट बनाना intraday trading से आसान हो जाएगा। तो चलिए DAY'S OPEN INTRADAY TRADING STRATEGY को हम डिटेल से स्टडी करते हैं और सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका, ये आपका एक्सिस बैंक का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे आसानी से आप intraday trading कर सकते हैं, क्योंकि इंट्राडे में हम मोस्टली 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट ही इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको 5 मिनट से लोअर टाइम फ्रेम में नहीं जाना है। आप ट्रेड लेने के बाद उस टाइम फ्रेम में जाके देख सकते हो, लेकिन ट्रेड लेने के लिए आपको मिनिमम 5 मिनट टाइम फ्रेम का इस्तेमाल करना होगा, या नहीं तो आप चाहो तो 15 मिनट टाइम फ्रेम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें कुछ इंडिकेटर का इस्तेमाल करना होगा। सबसे पहले जो आपको येलो लाइन दिख रहा है ये हमारा है वी वैप इंडिकेटर। हमने इस इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। उसके साथ साथ एक और आपको ग्रीन लाइन दिख रहा होगा, ये है आपका previous day OHLC, previous day का ओपन हाई लो क्लोज। इसको आप चाहो तो मैनुअली भी लिख सकते हो, मैनुअली भी इसको मार्क करने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है, लेकिन यहाँ पे हमने इंडिकेटर यूज करके इसको डिनोट कर दिया ताकि आपको हमेशा दिखते रहे और कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियरिटी के साथ समझ में आए। तो यहाँ पे हमने लिया प्रीवियस डे OHLC एक इंडिकेटर और दूसरा वी वैप इंडिकेटर लिया है। इसके अलावा यहाँ पे हम OI data की भी मदद लेंगे और यहाँ पे हम triple layer of filtration use करते हुए intraday trading strategy फॉर्म करेंगे, जिससे आपके ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। तो यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कंडीशंस एक एक करके बताऊंगा और वो कंडीशंस आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। उस कंडीशंस को अगर आप मिस करते हैं, यूज नहीं करते हैं, तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल हाई नहीं बन पाएगा। तो सबसे पहला कंडीशंस क्या है, यहाँ पे हम DAY'S OPEN STRATEGY के ऊपर बात करने जा रहे हैं, DAY'S OPEN INTRADAY TRADING STRATEGY। तो सबसे पहले जो मार्केट आपका ओपन होना चाहिए वो कहाँ पे ओपन होना चाहिए, जहाँ पे आपका प्रीवियस डे का क्लोजिंग दिया है। प्रीवियस डे के क्लोज के नियर बाय ही मार्केट आपका ओपन होना चाहिए, पहला कंडीशन ये है। वहीं दूसरा कंडीशन है कि अगर मार्केट आपका ज़्यादा गैप अप या फिर गैप डाउन लेता है तो ऐसे कंडीशंस में हमें ये स्ट्रेटजी अप्लाई नहीं करना है। तो ये स्ट्रेटजी सिर्फ कब अप्लाई करना है, जब मार्केट आपका प्रीवियस डे जो क्लोज है उसके नियर बाय अगर ओपन हो रहा है तभी इस स्ट्रेटजी का अप्लाई करना है।
गैप अप या गैप डाउन जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है और इसके ऊपर हमारा फ्रेश वीडियो भी बहुत जल्द आएगा, तो उस वीडियो का भी आप इंतजार कर सकते हैं। उसके लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे बस एक ही कंडीशंस है कि प्रीवियस डे क्लोज के करीब ये ओपन होना चाहिए। उसके बाद जो आपका प्रीवियस डे का क्लोजिंग पॉइंट है, देखिए यहाँ पे आफ्टर सेटलमेंट ये आपका प्रीवियस डे का क्लोजिंग पॉइंट है, वो क्या बनना चाहिए, वो आइदर आपका एक सपोर्ट के रूप में काम करना चाहिए या फिर वो आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। और यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें क्लियर कट पता चलना चाहिए। तो सबसे पहला है कि प्रीवियस डे क्लोज के नज़दीक ओपन होना चाहिए, फिर प्रीवियस डे क्लोज जो आपका है वो सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। अब इस कंडीशंस में देखिए प्राइस आपका प्रीवियस डे क्लोज के करीब ही ओपन हुआ है और प्रीवियस डे क्लोज जो है वो क्या काम किया है, वो हमारा सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा, यानी पहला जो दो कंडीशंस है उसको सेटिस्फाई कर लिया। अब यहाँ पे जो हमें बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करना, कब करना, इसके लिए हम वी वैप की मदद लेंगे। जैसे ही प्राइस आपका वी वैप के ऊपर क्लोजिंग दिया, ये कैंडल क्लोजिंग दिया, अब अगला कैंडल आपका वी वैप के नीचे ओपन हुआ है तो थोड़ा सा वेट करेंगे, वी वैप के ऊपर जैसे ही जाएगा यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। लेकिन सिर्फ हम वी वैप के भरोसे बाई साइड की तरफ एंट्री नहीं लेंगे, हमें यहाँ पे ट्रिपल लेयर ऑफ फिल्ट्रेशन लगाना। पहला तो हमने जो प्रीवियस डे का क्लोज था उसको हमने यूज कर लिया, यहाँ से हमें सपोर्ट लेवल मिल गया और प्राइस यहाँ से ऊपर गया। दूसरा कंफर्मेशन हमें वीवैप दिया कि आप बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, यहाँ पे क्लियर कट हमें अपसाइड मोमेंटम का हिंट मिला है। लेकिन हमें यहाँ पे क्या चाहिए, हमें यहाँ पे OPEN इंटरेस्ट भी देखना है और OPEN इंटरेस्ट का डेटा आपको कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो OPEN इंटरेस्ट देखने के लिए हम कहाँ पे आते हैं, हम आते हैं फ्यूचर चार्ट पे और एक्सिस बैंक का ये नवंबर फ्यूचर का चार्ट है। तो ऐसे ही जहां भी आप ट्रेड ले रहे हो, जिस भी सिचुएशन में आप ट्रेड ले रहे हो, उस टाइम पे आपको इसके फ्यूचर चार्ट पे आना और आपका 15 मिनट टाइम बिल्डअप को देखना है और यहाँ पे आपको ओआई बिल्डअप देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे क्या, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जा रहे हैं तो ओआई बिल्डअप में क्या होना चाहिए, यहाँ पे आपका लॉन्ग बिल्डअप हमें दिखना चाहिए, तब हम और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर लॉन्ग बिल्डअप नहीं है, न्यूट्रल भी है, फिर भी यहाँ पे आपका काम चल सकता है। बस आपका क्या नहीं होना चाहिए, यहाँ पे आपका शॉर्ट बिल्डअप नहीं होना चाहिए। अगर आपका शॉर्ट बिल्डअप है और आप बाई साइड की तरफ ट्रेड ले रहे हैं तो जो ट्रेड आप ले रहे हैं उस ट्रेड को आपको अवॉइड करने की जरूरत है। और ट्रिपल लेयर ऑफ फिल्ट्रेशन हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि कहीं से भी अगर हमें कमजोरी का आइडिया मिलता है तो वहाँ पे हम ट्रेड को अवॉइड कर देंगे, हम ट्रेड नहीं लेंगे, क्योंकि वहाँ पे हम ट्रैप में आसानी से फंस सकते हैं। और ये जो डेटा है उस दिन का डेटा नहीं है जिस दिन हमें ब्रेकआउट मिला था, ये आपका लाइव मार्केट में डेटा आता है, तो इसलिए आप देख सकते हैं। और ये डेटा आपको कहाँ पे मिलेगा, ये डेटा को अगर आप फ्री में एक्सेस करना चाहते हैं एक आपका बेहतरीन तरीका है, इसके लिए आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को यूज़ करना होगा। और अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account ओपन है तो आसानी से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना धन में फ्री में ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। उसके लिए कोई चार्ज देने की जरूरत नहीं होती है और आप फ्री में इस डेटा को एक्सेस करते हुए आप अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर सकते हैं और ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो ये डेटा कहाँ से मिलेगा वो भी आपको पता चल गया और डेटा को आपको कैसे रीड करना है उसके बारे में भी आपको यहाँ पे आइडिया मिल ही गया। अब हम वापस से चार्ट पे आते हैं। अब हमने चार्ट पे क्या देखा, सबसे पहले हमने सपोर्ट से आइडेंटिफाई किया कि अपसाइड मोमेंटम है या नहीं है। उसके बाद वीवैप हमें यहाँ पे कंफर्मेशन दिया, दूसरा कंफर्मेशन वीवैप दिया, तीसरा कंफर्मेशन हमें OI से मिला। अब यहाँ पे हम आसानी से ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। इस लेवल के आसपास हम बाय साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे और ये जो लेवल आपका बनता हुआ दिख रहा है आपका 861.5 के आसपास होगा। तो यहाँ पे हम 861 के आसपास ही बाय साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, एक दो पॉइंट ऊपर नीचे हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा एसएल क्या होगा, तो जो प्रीवियस डे का क्लोजिंग है, क्लोजिंग कैंडल का लोएस्ट पॉइंट, तो ये आपका रेड कैंडल आपका क्लोजिंग कैंडल है, इसका लोएस्ट पॉइंट हो जाएगा। यानी यहाँ पे हमारा जो एसएल बनेगा वो आपका 859 के आसपास हमारा एसएल बनता हुआ दिखेगा। एसएल बनेगा 859 का, यानी लगभग आपका 2 से 2.5 के करीब यहाँ पे हमारा क्या बनेगा, एसएल बनता हुआ दिख जाएगा। अब यहाँ पे हमारा पहला टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट के लिए आप स्विंग हाई या स्विंग लो का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। देख सकते हैं ये जो लेवल आपको बनता हुआ दिख रहा है लगभग 865 से ऊपर का है, यानी यहाँ पे जो हमारा टारगेट बन रहा है वो लगभग 4 पॉइंट के करीब टारगेट बन रहा है। यानी यहाँ पे अगर हम रिस्क और रिवॉर्ड की बात करें तो वो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही मूव करता हुआ दिख रहा है। तो फाइनली हमने सारा कुछ को एक साथ ऐड करके कंबाइन करके हम यहाँ पे इंट्राडे ट्रेड ले रहे हैं और ये आपको बहुत जल्दी काम करना होगा। जैसे ये ट्रेड मिलता है आपको अगले 1 से 2 मिनट में हर एक जगह से कंफर्मेशन लेना होगा और उसके बाद आप यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। ये नहीं कि ये सारा एनालिसिस में आप 5 से 10 मिनट टाइम वेस्ट कर दो फिर यहाँ पे आप बहुत लेट हो जाएंगे। तो यहीं पे हम एंट्री करेंगे, ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा। उसके बाद हम चाहें तो प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, या नहीं तो ट्रेलिंग एसएल के साथ हम आगे भी अपसाइड मोमेंटम को कंटिन्यू करेंगे। तो ऐसे आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे हम मल्टीपल एग्जाम्पल लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं वो है आपका अदानी पोर्ट्स का 5 मिनट वाला चार्ट। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं प्रीवियस डे के क्लोजिंग के आसपास ही आपका ओपन होता हुआ दिखा है, यानी पहले कंडीशंस को सेटिस्फाई किया। उसके बाद प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग सेटलमेंट है वो हमारे लिए आइदर सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए और यहाँ पे भी ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा है। और ये सब चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपका लाइव मार्केट में जब आप ट्रेड करोगे उस टाइम पे ये सारा बहुत काम आने वाला है। मैं ऐसा कुछ नहीं बता रहा हूँ जो कि आपको पेपर पे ज़्यादा काम आएगा, लाइव मार्केट में काम नहीं आएगा। इस सब के जरिए आप लाइव मार्केट में ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना आसान हो जाएगा।
उसके बाद हमें क्या देखना है कि प्राइस वीवैप के ऊपर निकलना चाहिए, सपोर्ट लेवल है तो हमें बाई साइड की तरफ ट्रेड लेना है। अब जैसे प्राइस वीवैप के ऊपर क्लोजिंग दिया, अगला कैंडल भी इसके ऊपर ही ओपन हुआ, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। लेकिन हमें क्या देखना होगा, उससे पहले हमें ओपन इंटरेस्ट डेटा को देखना होगा और ओआई डेटा को हमें देखना पड़ेगा कि वहाँ से क्या कुछ हमें इंडिकेशंस मिल रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके भी हम ओआई डेटा को देखेंगे। जैसे यहाँ पे हमने एक्सिस बैंक के ओआई डेटा को देखा था और यहाँ पे भी हमें क्या दिखना चाहिए, हमें लॉन्ग बिल्डअप दिखना चाहिए। यानी तो अगर न्यूट्रल भी रहेगा काम चलेगा, लेकिन एटलीस्ट शॉर्ट बिल्डअप नहीं दिखना चाहिए। तो ऐसे ही यहाँ पे हम जैसे वहाँ से कंफर्मेशन मिलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर लेंगे यहाँ पे, और प्रीवियस डे का जो भी क्लोजिंग था वो हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। फिर आप प्रीवियस डे का स्विंग हाई को टारगेट के रूप में इस्तेमाल करते हुए आप यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट के लिए डेफिनेटली जा सकते हो। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे और भी मल्टीपल एग्जांपल हम देखते हैं जिससे आपका ये कॉन्सेप्ट और क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका क्या हुआ, प्रीवियस डे क्लोजिंग के करीब ही ये आपका ओपन होता हुआ दिखा है और प्रीवियस डे क्लोजिंग सेटलमेंट आप देख सकते हैं इस लेवल के आसपास था और ये लेवल आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा है। अब जैसे ही आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा, आप इस लेवल को भी मार्क कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेने के बारे में सोचेंगे, लेकिन सेल हमें कब करना, उसके लिए काम आएगा क्या, वी वैप। वी वैप इसी दिन के लिए कि हमें सेल कब करना है। तो जैसे प्राइस आपका वी वैप के नीचे क्लोजिंग दिया, यहाँ पे क्लोजिंग दिया वी वैप के नीचे, हम अगला कैंडल पे ही सेल साइड की तरफ जाएंगे, लेकिन उससे पहले हमें ओआई बिल्डअप से कंफर्मेशन लेना पड़ेगा। जैसे वहां से हम कहीं कंफर्मेशन मिलेगा, हम इस लेवल के आसपास क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको मॉडिफिकेशंस करने की जरूरत है। इस लेवल के आसपास हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, लेकिन हमारा जो एसएल बनेगा वो यहाँ पे बनता हुआ दिख जाएगा, क्योंकि प्रीवियस डे क्लोजिंग का जो भी क्लोजिंग कैंडल का जो भी हाई है उसी को हम यहाँ पे एसएल रखेंगे इन केस ऑफ सेल। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम मॉडिफिकेशंस करते हुए यहाँ पे जो आपका कैंडल बना है इसको हम एसएल के रूप में ट्रीट कर सकते हैं। तो जब भी आपका एसएल बिग हो रहा और उससे पहले कोई आपका बिग रेड कैंडल या फिर ग्रीन कैंडल बनता है तो उसके लोएस्ट पॉइंट या फिर हाईएस्ट पॉइंट को एसएल रख सकते हैं। इस केस में यहाँ पे हम अपना एसएल रख देंगे। और अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो प्रीवियस डे का स्विंग लो, पहला टारगेट प्राइस ये होगा, फर्दर आप और नीचे के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। तो उसके अलावा अगर हम देखें, और यहाँ पे एक और काम करना कि अगर बाई चांस आपका रिस्क बहुत ज़्यादा दिखता है और यहाँ पे आपको रिवॉर्ड कम दिखता है, तो इस कंडीशंस में भी क्या कर सकते हैं, सारा कुछ होने के बावजूद भी आप ट्रेडिंग पोजीशंस को अवॉइड कर सकते हैं। तो एट लास्ट आपको रिस्क और रिवॉर्ड चेक करना, कोई भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी हो, चाहे वो इंट्राडे हो, बीटीएसटी हो, स्विंग ट्रेडिंग हो, आपको रिस्क रिवॉर्ड फाइनली जरूर चेक करना है। और जहां पे रिस्क ज़्यादा दिखेगा, रिवॉर्ड आपको कम दिखेगा, चाहे कितना भी परफेक्ट ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्यों ना हो, उसको आपको छोड़ना ही छोड़ना है। तो इस तरीके से आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। एक और एग्जांपल हम nifty का देख लेते हैं नवंबर फ्यूचर के अगर आप फाइव मिनट के चार्ट को देखो तो यहाँ भी प्राइस आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग के आसपास ही ओपन हुआ और प्रीवियस डे क्लोजिंग के नीचे गया और प्रीवियस डे क्लोज हमारे लिए क्या काम कर रहा, हमारे लिए क्लियर कट रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा है। उसके बाद जैसे प्राइस आपका वीवैप के नीचे क्लोजिंग दिया, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे और हमें कहाँ से कंफर्मेशन मिलेगा, हमें ओआई डेटा से कंफर्मेशन लेने की ज़रूरत है। ओआई डेटा जैसे ही यहाँ पे हमें कंफर्मेशन देगा, हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। इस लेवल के आसपास हमारा एसएल बन जाएगा और फिर हम पहला इस टारगेट प्राइस के लिए फिर हम और ट्रेलिंग एसएल के जरिए अपने टारगेट को और इंक्रीज कर सकते हैं। तो ऐसे ही सिंपल सा ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आपको यूज करना है और ये आपका क्या है, DAY'S OPEN TRADING STRATEGY, यानी डेज ओपन होने के साथ ही हमारा ट्रेडिंग स्ट्रेटजी तैयार रहेगा। और इसको आपको कब ट्रेड करना, 10 से 20 मिनट के अंदर ही यहाँ पे आपको अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करने की जरूरत है। यहाँ पे अगर आप ज़्यादा लेट हो जाते हैं, यानी इस स्ट्रेटजी में आप वन आवर के बाद आपको एंट्री नहीं लेना है, वन आवर से पहले ही आपको मैक्सिमम कोशिश करना है कि 30 मिनट के अंदर ही ट्रेड लेना। अगर आप वन आवर से ज़्यादा लेट हो जाते हैं फिर भी आपको इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को अवॉइड करना, इसलिए इसका नाम हमने DAY'S OPEN TRADING STRATEGY रखा कि डेज ओपन होने के साथ ही यहाँ पे हम एक्टिव हो जाएंगे और अपने लिए ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म करते हुए पोजीशंस इनिशिएट करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।